तो संडे का दिन था, हमने सोचा था कि RKG का एक स्पोर्ट्स डे इवेंट और एक क्रिकेट टूर्नामेंट रखेंगे जिसमें सारी फैकल्टीज की अलग-अलग टीम्स होंगी, सारे स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे और बहुत मज़ा आएगा तो हमने क्या करा, हमने अपनी पूरी टीम्स को चार पार्ट्स में डिवाइट कर लिया, रेड टीम के कैप्टन थे शडिन सर, ब्लू टीम का कैप्टन था मैं, यानि पराक सर, यलो टीम के कैप्टन थे अली सर और ग्रीन टीम के कैप्टन थे प्रकाश सर, सभी बच्चों को हमने डिवाइड कर दिया था अलग-अलग टीम्स के अंदर स만के तव श्व ऐशि श्माने राहे तव जल दाधा जय रड बंड दाधायत जय हे रभादत भाद एदिवादा जय हे, जय हे, जय हे जय हो तूर्णामेंट कुछ इस तरह रखा था, सबसे पहला मैच होना था टीम A वर्सिस टीम C का, दूसरा लीग मैच होना था टीम B वर्सिस टीम D का, हमने विनर्स का एक फाइनल मैच रखना था, लेकिन उससे पहले हमें लूजर्स का एक थर्ड पुजीशन के लिए मैच रखना था, हमने सोचा था बहुत मज़ा आने वाला है, लेकिन धूब इतनी जादा थी उस समय, लगबग 36 डिगरी सेल्सियस का टेंपरेचर था, और ब अगला लीग मैच हुआ, ग्रीन टीम और यलो टीम का, प्रकास सर और अली सर के इस मैच को कह सकते हैं, वन साइडेड मैच था, जिसमें डॉमिनेंटली यलो टीम, अली सर की टीम, वन साइडेडली मैच जीत गई, फिर हमने थर्ड पुजीशन के लिए, ग्रीन वर्सेज र मैच रखा, जिसमें अगेन रेट टीम हार गई, और रेट टीम की पोजीशन मिली फोर्थ और थर्ड पोजीशन पर आई ग्रीन टीम, फिर मौका आया फाइनल मैच का, जिसमें ब्लू वर्सेज येलो, ये फाइनल मैच होना था, टॉस हुआ, फिर से ब्लू टीम हार गई और उन्हें बैटिंग कर ली थी ब्लू टीम ने 6 ओवर में लगाए थे 70 रंस एक अच्छा टार्गेट था यलो टीम चेज करने उतरी लग रहा था कि ब्लू टीम भारी रहे की जीट जाएगी लेकिन यलो टीम ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा खेलते रहे एंड तक मैच जो बहुत ही मज़ा आया सभी को फाइनल मैच में लेकिन एंड में जाकर जब ब्लू टीम जीत गई उन्होंने अपने रंस जो थे उसको बचा लिया चेज होने से और फाइनली जो ट्रॉफी थी वो मिनी ब्लू टीम को तो फिर मिलेंगे दोबारा से और क्रिकेट को कॉंटिन्यू रखिए क्योंकि बहुत से खिलारी है जो है उभरता हुआ टैलेंट है और क्रिकेट को लगातार आप जो है बनाए रखिए